हेलो दोस्तों, मैं हूं Raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart cg update में। दोस्तों, Hemchand yadav विश्वविद्यालय दुर्ग छत्तीसगढ़ में Admission open हो चुका है और जितने भी कैंडिडेट स्नातक भाग एक यानी कि फर्स्ट ईयर में Admission कराना चाहते हैं, जो भी इच्छुक छात्र छात्राएं हैं वो अपना Admission करा सकते हैं। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट डेट है उसके बारे में आगे इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो अधिसूचना जारी कर दी गई है और अधिसूचना में क्या कहा गया है कि यहाँ पर अधिसूचना में ये कहा गया है कि अटल नगर द्वारा प्रेषित इस पत्र में दिनांक चौदह सात दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, दिनांक याद रखिएगा चौदह सात दो हज़ार इक्कीस सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस हेतु प्रवेश मार्गदर्शिका सिद्धांत दिशा निर्देशों के अंतर्गत Hemchand yadav विश्वविद्यालय दुर्ग से संबद्ध सभी महाविद्यालयों में सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस के स्नातक भाग एक के नियमित प्रवेश के इच्छुक छात्र छात्राओं से ऑनलाइन पद्धति से प्रवेश आवेदन फॉर्म भराया जाना है। ठीक है, तो जितने भी कैंडिडेट हैं जो फर्स्ट ईयर में Admission लेना चाहते हैं वो अपना आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। तो आपके कुछ इंपॉर्टेंट डेट इस तरह से हैं, आप डेट यहाँ पर से देख सकते हैं। सबसे पहले आवेदन की प्रारंभिक तिथि ऑनलाइन ही के हिसाब से ये Admission लिया जाएगा। ठीक है, तो प्राचार्य की अनुमति से जो ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि है तो तिथि देख लीजिए दो आठ दो हज़ार इक्कीस यानी कि दो अगस्त से ये स्टार्ट होना है। ठीक है, दो अगस्त डेट याद रखिएगा, दो से बीस अगस्त तक Admission प्रारंभ हो जाएगा। तो आपके जो ट्वेल्थ के रिजल्ट आ चुके हैं, तो जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर Admission लेना चाहते हैं फर्स्ट ईयर में वो इस डेट में अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन अपना भर सकते हैं। डेट याद रखिएगा दो अगस्त से लेकर के बीस अगस्त। ठीक है, उसके बाद मेरिट सूची जारी करने की तिथि जो है वो इक्कीस अगस्त से पच्चीस अगस्त तक मेरिट सूची जारी कर दी जाएगी। जो भी परसेंट बेस पे जो मेरिट सूची बनानी होती है वो इक्कीस से पच्चीस अगस्त तक मेरिट सूची जारी कर दी जाएगी। फिर संबद्ध महाविद्यालयों में प्रवेश की प्रक्रिया पूर्ण करने की तिथि, तो जब मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा उसके बाद आपको Admission की प्रक्रिया पूर्ण करनी है और उसका डेट दिया गया है बाईस अगस्त से इकतीस अगस्त तक। ठीक है, ये भी एक इम्पोर्टेंट डेट है। फिर उसके बाद जो बचे हुए सीट्स में छात्र छात्राओं द्वारा ऑनलाइन आवेदन की तिथि, तो जो जो भी सीट्स बच जाएंगे बाद में जब उनके लिए आवेदन करने की तिथि एक नौ दो हज़ार इक्कीस से पंद्रह नौ दो हज़ार इक्कीस यानी कि एक सितंबर से पंद्रह सितंबर तक का डेट यहाँ पर दिया गया है। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट डेट है और छात्र छात्राओं के लिए ये कुछ इंपॉर्टेंट दिशा निर्देश है। ये पीडीएफ आप अगर आपको चाहिए तो आप लोग आ, मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ जो है अवेलेबल हो जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर वेबसाइट आपको दिया गया है durg university dot A C dot in के क्विक लिंक पर आपको क्लिक कर लेना है और ऑनलाइन Admission दो हज़ार इक्कीस बाईस पर क्लिक करना है। ठीक है, तो इस तरह से स्नातक प्रथम वर्ष का प्रवेश ऑनलाइन फॉर्म आपको भरना है और इसी लिंक पर आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा। उसी यूज़र आईडी और पासवर्ड से आप लोग लॉगिन करके अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से दिशा निर्देश दिया गया है। अगर पूरी जानकारी आपको चाहिए यहाँ पर से तो ये पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी कि आपको कैसे कैसे एडमिशन के लिए क्या क्या प्रक्रिया अपनाना है और फॉर्म में क्या क्या फिलअप करना है, क्या क्या आपके पास होनी चाहिए, नाम पता, ठीक है, मोबाइल नंबर, जीमेल आईडी और फ़ोटो वगैरह आपको सब पूरी डाटा आपको कलेक्ट करके, करके सबसे पहले रख लेनी है। तो कुछ इस तरह से ये अपडेट थी और जितने भी फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेना चाहते हैं वो स्टूडेंट अपना एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए ठीक है दोस्तों, ये थी एक अपडेट। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। समय समय पर आपका मार्गदर्शन किया जाता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।